संजय गांधी निराधार अनुदान योजना के सभी अनुदान जो जिले में निराश्रित व्यक्तियों को सितंबर 2021 तक हर महीने दी जाती है 30 अक्टूबर तक दिवाली तक आम नागरिकों के हाथों में पहुंच जाएंगे। जिले के संरक्षक मंत्री ने बताया कि प्रशासन ने इसके लिए तैयारियां कर ली हैं। नितिन राउत द्वारा आज यहां प्रस्तुत किया गया।
वे संजय गांधी निराधार अनुदान योजना की जिला स्तरीय बैठक को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने आज इस योजना को लेकर समिति में नियुक्त सदस्यों और प्रशासन के अधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक में बोलते हुए उन्होंने स्पष्ट किया कि निराधार योजना के तहत अनुदान 30 अक्टूबर तक बैंक में जमा कर दिया जाएगा। इस योजना के तहत लाभार्थियों की शिकायतों पर भी चर्चा की गई। सरकार को सामाजिक आर्थिक योजनाओं को और तेजी से लागू करना चाहिए। नागरिकों के सुझाव पर सेतु कार्यालय में दो विशेष कक्ष खोले गए हैं। लंबित प्रकरणों में अपूर्ण और गलत दस्तावेजों की जांच इन दोनों कक्षों में की जा रही है। नागरिकों को इस लाभ के लिए आवश्यक दस्तावेज जमा करने चाहिए। अधिकारियों ने निर्देश दिए कि लंबित प्रकरणों का तत्काल निस्तारण किया जाए। राज्य में निराश्रित लोगों को मासिक वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए संजय गांधी निराधार योजना लागू की जा रही है। उन्होंने योजना में शामिल सरकारी कर्मचारियों से अपील की कि वे अपनी सामाजिक जिम्मेदारी निभाएं और आम आदमी की मदद के लिए आगे आएं। इस संबंध में इस समिति में नियुक्त सभी सदस्यों के सुझावों का स्वागत है। उन्होंने कहा कि इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए और दूर दराज के इलाकों में ज्यादा से ज्यादा लोगों को इस योजना का लाभ मिले। समिति के सदस्यों को विभाग के अनुसार सप्ताह का एक दिन दिया जाए, उनकी बैठक की व्यवस्था की जाए, असहाय नागरिकों को गुमराह करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाए, सिकल सेल रोगियों को भी इस योजना में न्याय मिले। साथ ही इस संबंध में एक बैठक हर महीने आयोजित की जाना चाहिए। बैठक में जिला कलेक्टर विमला आर, संजय गांधी निराधार योजना समन्वयक तहसीलदार चैताली सावंत, समिति अध्यक्ष दीपक खोबरागड़े, जुल्फिकार अहमद भुट्टो, सागर सतीश चौहान, आशीष बब्बन कटारे, श्रवण खापेकर, सावजी और अन्य उपस्थित थे। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.